हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल Math Indians में। कक्षा 11 गणित में इस समय हमारा चैप्टर चल रहा है त्रिकोणमितीय फलन, trigonometric functions. इसके पहले वाले वीडियो में हमने आपको पढ़ाया था कि भाई त्रिकोणमितीय फलन क्या होते हैं, कोण क्या होता है और भाई कोण के मापक कौन-कौन से होते हैं, जैसे रेडियन और डिग्री। भाई दोनों के बारे में आपको पूरा पढ़ाया गया था और exercise 3.1 को भी हमने हल कराया था। अगर आपको हमारे पिछले वीडियोस देखने हैं तो हमारी प्लेलिस्ट में से आप देख सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन में रहता है। तो भाई इस वाले वीडियो में हम शुरू करेंगे exercise 3.2 को। यहाँ पर भी एकदम बेसिक सवाल है ट्रिग्नोमेट्री के कि भाई आपको चतुर्थांशों के बारे में यहाँ पर पढ़ाया जाना है, ठीक है। वैसे तो ये चीज़ें हम भाई हाई स्कूल में पहले ही पढ़ के आते हैं, लेकिन भाई फिर भी आप यहाँ थोड़ा बहुत देख लो कि चतुर्थांश क्या होते हैं और किस प्रकार से हमारे मान वहाँ डिफर करते हैं, ठीक है। तो भाई एकदम ध्यान दीजिएगा, इस प्रकार से ये हो गया हमारा एक्स अक्ष और ये हो गया हमारा वाई अक्ष। अगर आप यहां से शुरू करें तो ये जीरो हो गया, ये हो गया 90 डिग्री, ये हो गया 180 और भाई ये वाला हो गया 270। और जहां पर जीरो था अगर आप वहीं दोबारा पहुंच जाओगे तो वो हो जाएगा 360 डिग्री, अर्थात भाई हमारा एक चक्कर पूरा हो गया, ठीक है। तो भाई जो हमारा ये पहला कोऑर्डिनेट है, ये इसे हम कहते हैं प्रथम चतुर्थांश। जो 90 से 180 वाला है ये इसे कहेंगे हम द्वितीय चतुर्थांश। जो 180 से 270 वाला है उसे हम कहते हैं तृतीय चतुर्थांश। और भाई जो आखिर में बचा है उसे हम कहेंगे चतुर्थ चतुर्थांश। First coordinate, second coordinate, third coordinate और फोर्थ कोऑर्डिनेट। अब भाई इन चारों की खास बात क्या है और हमने बांटा क्यों है इसे, यहां पर आपको ना थोड़ा सा ध्यान देना है, ठीक है। तो भाई इन्हें हम इस प्रकार से बांट सकते हैं ए एस टी सी, ठीक है। अब भाई इनका मतलब क्या होता है, आपको केवल इसी बात को ना ढंग से देखना है। भाई ए का मतलब होता है ऑल, अर्थात भाई इसका मतलब है कि 0 से 90 तक जो हमारा पहला चतुर्थांश है उसमें हमारे छह के छह त्रिकोणमिति फलन sine cos tan cot sec cosec, भाई छह के छह प्लस के होते हैं, अर्थात यहां सब कुछ धनात्मक होता है, ठीक है भाई। क्योंकि यहां x और y दोनों ही धनात्मक है, तो यहां पर जो हमारे छह फंक्शन है ट्रिग्नोमेट्री के वह सब धनात्मक होते हैं भाई, इसीलिए उसे लिखते हैं हम ए, ए फॉर ऑल, ठीक है। इसी प्रकार अगर आप दूसरे वाले में आ जाओ 90 से 180 में, तो भाई ये हो गया हमारा दूसरा चतुर्थांश। यहां पे लिखा है एस, एस का मतलब है साइन, अर्थात यहां पर साइन वाला प्लस का होगा। अगर साइन प्लस का होगा तो भाई कॉसेक भी प्लस का होगा, क्योंकि भाई साइन और कॉसेक तो एक दूसरे के उल्टा होते हैं। अर्थात दूसरे वाले चतुर्थांश में साइन और कॉसेक प्लस के होंगे, उसके अलावा जो चार बचे हैं वो सब माइनस के हो जाएंगे। ठीक है, पहले वाले में सबके सब प्लस के होंगे, दूसरे वाले में केवल साइन और कॉसेक ही प्लस के होंगे, बाकी जो चार बचे हैं वो माइनस के होंगे। तीसरे वाले पे आ जाओ, 180 से 270 तक, यहां पे लिखा हुआ है टी, तो भाई टी का मतलब है टैन, और भाई अगर टैन है तो साथ में कॉट भी आएगा, क्योंकि टैन और कॉट एक दूसरे के उल्टा होते हैं। तो तीसरे वाले में टैन और कॉट प्लस के होंगे, उसके अलावा जो चार बचे हैं वो माइनस के होंगे। भाई इस प्रकार चौथे वाले में आ जाओ, 270 से 360 तक, यहां लिखा है सी, भाई सी का मतलब है कॉस, और अगर कॉस आया है तो सेक भी आएगा। ठीक है, तो भाई चौथे वाले में कॉस और सेक प्लस के होंगे, उसके अलावा सब माइनस के होंगे। तो भाई इस प्रकार से ना आपको आसानी से याद हो जाएगा कि भाई पहले वाले में ए फॉर ऑल, ऑल का मतलब है सब प्लस के होंगे, सब धनात्मक होंगे। दूसरे वाले में एस, एस का मतलब है साइन, और साइन अर्थात कॉसेक, तो साइन और कॉसेक प्लस के होंगे, बाकी सब माइनस के। तीसरे वाले में टैन और कॉट प्लस के होंगे, बाकी सब माइनस के। और भाई चौथे वाले में कॉस और सेक प्लस के होंगे, बाकी सब माइनस के होंगे। तो भाई इस प्रकार से हमने पूरे एक चक्कर को चार चतुर्थांशों में बांटा हुआ था। क्यों बांटा है आप भाई समझ गए होंगे, क्योंकि मान जो है वो डिफर करते हैं। जो हमारे ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस हैं छह के छह, वो भाई डिफर करते हैं, कोई कहाँ माइनस का है, कोई कहाँ प्लस का है, तो आप ऐसे आसानी से याद कर सकते हो। तो भाई इसी बात पर ना हमारी पूरी एक्सरसाइज बेस्ड है। ठीक है, अब जैसे ही एक चक्कर आपका पूरा हो जाएगा, अगर आप दूसरे चक्कर में घुसते हो तो आपको फिर से वही शुरुआत करनी पड़ेगी। अर्थात जैसे ही आपका एक चक्कर पूरा होता है तो समझो आप फिर से शुरुआत में पहुंच जाओगे। 360 का मतलब है आप दोबारा शुरुआत में आ जाओगे। ठीक है, तो अब हम शुरू करेंगे भाई इसी चीज पर exercise 3.2 को। ठीक है, बिल्कुल इसी पर सवाल बेस्ड हैं आपके सबके सब। अब भाई पढ़िए सवाल में कह क्या रहा है। अब प्रश्न नंबर 1 से 5 तक के सवाल एकदम ऐसे ही हैं, देख लो क्या कह रहा है।
कह रहा है कि निम्नलिखित प्रश्नों में पांच अन्य त्रिकोणमितीय फलनों का हमें मान ज्ञात करना है। अर्थात भाई हमें इस प्रकार से एक वैल्यू पता होगी, बाकी हमें पांच वैल्यू पता करनी पड़ेंगी। ठीक है, अब पहला सवाल जो कि हमने यहां लिखा हुआ है, कह रहा है कि cos x बराबर माइनस एक बटा दो है। एक बात हमें पता है, और भाई दूसरी बात हमें पता है कि यह तीसरे चतुर्थांश में है। ये बात भाई हमें पता चली है, यहाँ पे चतुर्थांश में है। यह वाला जो मान है वह तीसरे चतुर्थांश में है, तो हमें बाकी के ना पांच मान ज्ञात करने हैं। अब भाई बाकी के मान निकालने कैसे हैं, बड़ा ही आसान है यहां से। ठीक है, आप चाहो तो पाइथागोरस का यूज कर सकते हो, चाहो तो भाई कोणों का यूज कर सकते हो, आप कैसे भी मान ज्ञात कर सकते हो, कोई समस्या नहीं है। ठीक है, अब देख लो, कॉस वाला कह रहा है कि तीसरे में, तीसरे में टेन और कॉट प्लस के होते हैं, तभी तो कॉस माइनस का है, क्योंकि यहां केवल टेन और कॉट प्लस के होंगे, बाकी सब माइनस के होंगे। दूसरा हिसाब आप ये लगा लो कि भाई कॉस में एक बटा दो किसका मान होता है। ठीक है, तो एक बटा दो दो मान है, वह कॉस सिक्सटी का होता है, कॉस सिक्सटी। लेकिन चूंकि आप तीसरे वाले में हो, तीसरे में हो, इसका मतलब क्या हुआ, ध्यान देना भाई, तीसरे वाले का मतलब हो गया 180 प्लस, 180 प्लस, तभी तो आप जाओगे तीसरे वाले में। और एक बटा दो मान होता है कॉस सिक्सटी का, तो भाई ये मान हो गया कॉस 180 प्लस सिक्सटी। अगर इसे आप खोलोगे तो आ जाएगा minus sixty, cos minus sixty, और उत्तर आ जाएगा, अर्थात कॉस 240 का मान जो है वह माइनस एक बटा दो होता है। ठीक है, आप चाहते तो यहां पाइथागोरस भी लगा लेते, अभी हम आगे के सवालों में आपको पाइथागोरस भी बताएंगे, क्योंकि ये मान सीधे हमें टेबल में मिल जा रहा है इसलिए हमने ऐसे लगाया है। कॉस 240 का मान होता है माइनस के एक बटा दो। अब हमें बाकी के मान निकालने हैं। अब भाई मान निकाल लो, तो यहां पे लिख लो साइन 240। अब साइन 240 क्या हो जाएगा, तो भाई साइन 180 प्लस सिक्सटी बराबर क्या हो जाएगा, माइनस साइन सिक्सटी, और भाई साइन सिक्सटी का मान होता है अंडर रूट तीन बटा दो। ठीक है, तो यहां पर मान माइनस का हो जाएगा क्योंकि तीसरे वाले में केवल टेन और कॉट प्लस के होते हैं। अगर आपको साइन का पता चल गया है तो आप कॉसेक तो सीधे ही निकाल सकते हो, इसका आप जस्ट उल्टा कर दो, आपको कॉसेक का पता चल जाएगा। अब बचा टेन और कॉट, इनको हल कर लो, तो भाई यहां हो जाएगा टेन दो सौ चालीस।
इसे आप ऐसे लिखने वाले हो 180 प्लस सिक्सटी, चूंकि भाई तीसरे वाले में है तो टेन तो प्लस का निकलेगा, कितना हो जाएगा अंडर रूट तीन, ठीक है। अब अगर आपको टेन का मान पता चल गया है तो भाई कॉट निकालने की कोई आवश्यकता नहीं है, सीधा आप मान को उल्टा कर दो वन अपॉन और आपको मान पता चल जाएंगे, ठीक है। तो भाई देखा सवाल बड़ा ही आसान था, लेकिन बस आपको ध्यान देना है कि कौन सी चीज प्लस की जानी है और कौन सी चीज माइनस की। एक चीज और रह गई, अब भाई कॉस पता था तो आप यहां से सेक वाली वैल्यू निकाल लो। अब सेक 240 का मान क्या होगा, इसका जस्ट उल्टा कर दो, माइनस के दो, ठीक है, आंसर आ गया। तो भाई इस प्रकार से आपको एक मान पता होगा और आपको बाकी के पांच मान निकालने होंगे। तो ये हो गया हमारा सवाल नंबर एक। अब मैं प्रश्न नंबर दो पे आ जाऊं। कह रहा है कि साइन एक्स बराबर तीन बटे पांच है और जो दूसरे चतुर्थांश में स्थित है। तो भाई दूसरे में ध्यान दो कि दूसरे में साइन और कॉसेक प्लस के होते हैं, तभी यहाँ मान प्लस का लिखा हुआ है, बाकी सब लोग माइनस के होंगे। तो पहले हमें साइन पता है तो आप यहाँ से कॉसेक का मान तो डायरेक्ट निकाल सकते हो, पाँच बटे तीन हो जाएगा। तो भाई एक उत्तर तो आपको ऐसे ही मिल जाएगा क्योंकि जस्ट उल्टा ही होता है, ठीक है। अब हमें यहाँ कॉस के मान निकालने हैं, तो भाई कैसे निकालोगे, अब हमें यहाँ पाइथागोरस का यूज करना पड़ेगा, तीन बटे पाँच है। अब भाई ये हो गया लंब, ये हो गया कर्ण, ठीक है, ऐसे चाहो आप लिख सकते हो लंब बटे और यहाँ हो जाएगा कर्ण। अब लंब और कर्ण पता है तो आप आधार को कैसे निकालोगे, ठीक है। तो भाई यहाँ लिखोगे आधार बराबर अंडर रूट क्या होता है, कर्ण का वर्ग और माइनस लंब का वर्ग। तो भाई कर्ण का वर्ग क्या हो जाएगा, पचम पच्चीस और लंब का नौ आ जाएगा अंडर रूट सोलह, जिसका मान होता है चार। अर्थात जो हमारा आधार है वो चार हो जाएगा। अगर आपको आधार का पता चल गया है तो आप कॉस का मान निकाल सकते हो। भाई मान क्या होगा, आधार बटे कर्ण, लेकिन माइनस का होगा क्योंकि जो कॉस है वह दूसरे वाले में माइनस का होगा। अगर कॉस माइनस का है तो सेक भी माइनस का होगा क्योंकि उसका जस्ट उल्टा होता है, तो सेक का मान सीधे निकल आया। अब बचा टेन और कॉट, तो भाई टेन क्या होगा, टेन होता है लंब बटे आधार, तो यहां पे हो जाएगा माइनस तीन बटे चार। और कॉट क्या होगा, जो टेन होगा उसका जस्ट उल्टा कर दो तो कॉट का पता चल जाएगा, ठीक है। तो ये जो सवाल है ये पाइथागोरस से आप लगा सकते हो। भाई जहां पर हमें सीधे वैल्यू नहीं पता है टेबल में, वहां आप पाइथागोरस का यूज कर लो। बस आपको एक बात ध्यान रखनी है कि कौन सी चीज प्लस की लेनी है और कौन सी चीज माइनस की। बाकी ये वाले सवाल आप हाई स्कूल में लगा चुके हो, ठीक है। तो ये हो गया हमारा प्रश्न नंबर दो।
अब प्रश्न नंबर तीन को देख लो, एकदम पिछला वाला ही सवाल है। कॉट एक्स का मान है तीन बटे चार और कह रहा है कि तीसरे वाले में है। अब तीसरे वाले में टेन और कॉट प्लस के होते हैं, इसीलिए यहाँ वैल्यू प्लस की है। तो टेन और कॉट के अलावा बाकी सब कुछ माइनस का लेना है। तो यहाँ पहले आप ना टेन लिख लिया करो, आ जाएगा चार बटे तीन। तो पहला आंसर तो ऐसे ही आ जाएगा, ठीक है। अब कॉट होता क्या है भाई, कॉट को ना आप दोबारा लिख लो इस प्रकार से, तीन बटे चार। तो ये हो गया हमारा आधार और ये हो गया हमारा लंब। अब आधार और लंब पता है तो आप यहां से ना कर्ण का मान निकाल सकते हो, ठीक है भाई। पाइथागोरस का यूज करो, होता क्या है कि लंब स्क्वायर और प्लस आधार स्क्वायर, मान रख लो भाई। लंब का वर्ग क्या हो जाएगा सोलह, आधार का नौ, तो यहाँ कुल मिला के आ जाएगा अंडर रूट पच्चीस और यहाँ आ जाएगा पाँच। तो कर्ण तो हो गया हमारा पाँच। जब भाई कर्ण पता चल गया है तो आप सबसे पहले साइन एक्स की वैल्यू निकाल लो। साइन क्या होता है, लंब बटे कर्ण, तो आ जाएगा चार बटे पाँच। लेकिन साइन जो है वह तीसरे वाले में माइनस का होगा, तो ऐसे कर दो। अब साइन का पता चल गया हो तो कॉसेक तो अपने मन से पता चल जाता है, जस्ट उल्टा कर दो। अब यहां से आप कॉस की वैल्यू निकालोगे तो होता है आधार बटे कर्ण, लेकिन माइनस का ये भी होगा। अगर कॉस का पता चल गया है तो भाई सेक तो ऑटोमेटिक पता चल जाता है। तो भाई ये हो गए हमारे बाकी के पांच मान। तो देखा आपने सवालों में कुछ नहीं करना है, बस पाइथागोरस का यूज करना है, जो एक मिसिंग भुजा है वो निकाल लेनी है, और भाई ध्यान रखना है कि कौन सी चीज हमें प्लस की लिखनी है और कौन सी चीज माइनस की, सवाल हो जाएगा। तो भाई ये हो गया हमारा प्रश्न नंबर तीन। अब प्रश्न नंबर चार, सेक एक्स बराबर है तेरह बटे पांच और कह रहा है कि चौथे वाले में है। अब भाई देख लो जो चौथा वाला है उसमें कॉस और सेक प्लस के होते हैं, सो भाई यहाँ जो सेक है वह प्लस का लिखा हुआ है। अगर आपको सेक का पता है तो आप कॉस का पता तुरंत लगा सकते हैं, पांच बटे तेरह होगा, ठीक है। ये हमारा आधार होता है और ये होता है हमारा कर्ण। लंब मिसिंग है तो आप भाई लंब को निकाल लो पाइथागोरस प्रमेय लगा के, ठीक है भाई, लिख लिया करो पाइथागोरस प्रमेय से। तो यहाँ पे कुछ सूत्र क्या होता है, कर्ण स्क्वायर माइनस आधार स्क्वायर, और भाई अंडर रूट लगा लो। कर्ण जो हमारा तेरह है इसका वर्ग होगा एक सौ उनहत्तर, आधार जो है पांच है तो पचम पच्चीस, घटाओगे तो आ जाएगा एक सौ चौवालीस और भाई अंडर रूट निकालोगे तो बारह आ जाएगा। तो हमारा लंब हो गया बारह। अब लंब पता हो गया है तो आप साइन एक्स का मान निकाल सकते हो, लंब बटे कर्ण करके, बस यहाँ माइनस लगाना होगा क्योंकि जो साइन है वो चौथे वाले में माइनस का होगा।
अगर साइन पता चल गया तो कॉसेक भी पता चल गया, माइनस तेरह बटे बारह। क्लियर हो गया ना। अब आगे चलो भाई, साइन और कॉसेक पता चल गया, अब आपको निकालना है टेन। अब टेन क्या होगा, लंब बटे आधार, ठीक है। तो भाई लंब है हमारा बारह, आधार है पांच, बस माइनस का लिख लेना, और यहां कॉट एक्स बराबर माइनस पांच बटे बारह, ठीक है भाई। अगर आपको एक वैल्यू पता हो गई है तो भाई दूसरी वैल्यू जस्ट उल्टा कर लो तो आपको पता चल जाती है। तो चौथे वाले में केवल सेक और कास प्लस के हैं, बाकी सब वैल्यू हमें माइनस की लिखनी है, बस इतना ही अंतर है, ठीक है भाई। ये हो गया हमारा प्रश्न नंबर चार। अब पांचवें प्रश्न पे आ जाओ। लिखा हुआ है टेन एक्स बराबर माइनस पांच बटे बारह और कह रहा है कि दूसरे वाले में है। अब भाई दूसरे वाले में साइन और कॉसेक प्लस के होते हैं, इसीलिए यहाँ टेन जो है वह माइनस का लिखा हुआ है, ठीक है। तो अगर आपको टेन पता है तो आप कॉट एक्स का मान जस्ट उल्टा करके ऐसे लिख सकते हो, ठीक है। ये होता है आधार और ये होता है लंब। आधार और लंब पता है तो आप कर्ण आराम से निकाल सकते हो। भाई कर्ण का सूत्र क्या होता है, अंडर रूट में लंब स्क्वायर और प्लस आधार स्क्वायर, इस प्रकार से। अब भाई मान निकाल लो, लंब है हमारे पास पाँच तो पचम पच्चीस, आधार है हमारे पास बारह, एक सौ चौवालीस, यहाँ हो जाएगा एक सौ उनहत्तर, तो भाई कर्ण का मान आ जाएगा तेरह। क्लियर हो गया। अब टेन और कॉट तो पता चल गए, अब निकालो साइन एक्स की वैल्यू। भाई साइन क्या होता है, लंब बटे कर्ण, और प्लस की वैल्यू लेनी है क्योंकि भाई दूसरे वाले में साइन प्लस का होगा तो कॉसेक भी तो प्लस का होगा, लेकिन टेन, टेन तो पहले ही पता है, कॉस निकाल लो भाई, यहां हो जाएगा कॉस। कॉस क्या होता है, आधार बटे कर्ण, तो यहां हो जाएगा बारह बटे तेरह पर माइनस का। इसी प्रकार जो सेक होगा वह माइनस तेरह बटे बारह। तो भाई इस प्रकार से आप वैल्यू निकाल सकते हो। तो भाई प्रश्न नंबर एक से पांच तक तो एकदम आसान सवाल है। अगर आपको एक सवाल समझ में आ गया तो भाई आप इस प्रकार के सवाल बड़े ही आराम से लगा सकते हो, ठीक है। सवालों में कुछ भी नहीं है, बस आपको भाई याद रखना है कि कौन सा कहाँ प्लस का होता है और भाई कहाँ पर माइनस का होता है, ठीक है। और बाकी आपको पाइथागोरस लगानी है और भाई सीधे वैल्यू आप निकाल सकते हो। तो भाई पांच तक तो सवाल हो गए। अब आ जाओ प्रश्न नंबर छह पे। भाई यहां पर सवाल कुछ अलग है। जैसे हमें मान निकालना है साइन सात सौ पैंसठ, ठीक है। तो भाई हमने आपको यहां बताया था कि जैसे ही आप एक चक्कर पूरा करते हो या कोई भी चक्कर, एक चक्कर, दो चक्कर, तीन चक्कर, पूरे पूरे चक्कर पूरा करते हो तो आप फिर से एकदम शुरुआत में आ जाते हो। अर्थात भाई पूरा चक्कर का कोई फर्क नहीं पड़ता। जैसे आप एक चक्कर लगा के आए हो, ठीक है, फिर आप आगे जाओगे तो भाई कोई फर्क नहीं पड़ेगा कि आप एक चक्कर लगा के आए हो। एक चक्कर का मतलब है वो चीज गायब हो जाएगी। जैसे यहां लिखा है साइन सात सौ पैंसठ, तो भाई अगर आपको संख्या 360 से बड़ी दिख रही है तो आप पहले क्या करोगे, संख्या को लिख लो और 360 से भाग कर दो। दो बार पाड़ा जाएगा, 720, क्या बचेगा, 45 बचेगा। तो आप ना इसको ऐसे लिख लो, साइन दो गुणे 360 और प्लस 45, इस प्रकार से। इसका मतलब हो गया दो पूरे पूरे चक्कर। दो चक्कर का मतलब है उन चक्करों को आप गायब कर सकते हो और सीधा क्या बचेगा, साइन 45, और साइन 45 का मान होता है one upon under root two. तो भाई हमारा मान आ गया। तो अगर कोई वैल्यू आपको 360 से बड़ी दिखती है तो पहले तो आप भाग करो, फिर ये पता लगाओ कि पूरे पूरे चक्कर हो कितने गए हैं, और जो चक्कर पूरे पूरे हो गए हों उन्हें आप छोड़ दो और बाकी का मान निकाल लो। तो भाई ये हो गया हमारा प्रश्न नंबर 6। आगे के सवाल भी एकदम इसी टाइप के हैं, जो भी आगे सवाल भाई दिखे हुए हैं वो सब यही टाइप के हैं। अब जैसे सातवां सवाल ले लो भाई, अब क्या लिखा हुआ है, कॉसेक है और माइनस चौदह सौ दस का मान निकालना है, ठीक है। अब भाई कोई एंगल ना माइनस में लिखा हुआ है तो भाई इसका क्या करना है आपको, ठीक है। तो पहले बात ध्यान रखो कि साइन और कॉसेक, साइन और कॉसेक तो एक ही बात है। तो साइन में अगर कोई एंगल माइनस का है तो पहले आप उसको माइनस को बाहर निकाल लो, ठीक है, माइनस बाहर निकल आएगा। साइन और टैन में ऐसा होता है, लेकिन अगर कोई एंगल कॉस में माइनस का है तो आप उस माइनस को छोड़ सकते हो, कॉस पर माइनस का कोई फर्क नहीं पड़ता है। पहली बात, चूंकि ये कॉसेक लिखा हुआ है तो आप ना माइनस को पहले बाहर निकाल लो, तो इस प्रकार से हो जाएगा माइनस कॉसेक 1410। अब चूंकि जो कोण है हमारा वो 360 से बड़ा है तो आप यहां भाग करोगे ऐसे करके, ठीक है, 360, भाग जो है वो तीन बार जाएगा तो यहां आ जाएगा 1080। अब आप यहां घटा लो, तो भाई घटाओगे तो आ जाएगा हमारा 330, ठीक है। अब इसे लिखना कैसे है ध्यान देना, माइनस तो भाई कॉसेक, तीन चक्कर तो पूरे पूरे हो गए, तो तीन गुणे तीन सौ साठ और प्लस तीन सौ तीस।
पूरे पूरे चक्कर को तो आप ऐसे ही छोड़ दो, छोड़ दो सीधा बस, तो क्या आ जाएगा, माइनस कॉसेक, यहां क्या बचेंगे, 330 बचेंगे, उसे आप ऐसे लिख सकते हो इस प्रकार से, ठीक है। 360 माइनस 30 घटाओगे तो 330 आ जाएगा। जैसे ही आप 330 पहुंचते हो आप चौथे वाले में पहुंच जाओगे। भाई चौथे वाले में केवल कॉस और सेक प्लस का होगा, बाकी सब माइनस के होंगे। तो माइनस माइनस यहां प्लस हो जाएगा, तो भाई क्या बचेगा, सीधा कॉसेक और यहां 30, कॉसेक 30 का मान होता है 2, ठीक है। एक माइनस यहां पहले से था, एक माइनस और आ जाएगा, तो भाई हमारा कुल मिला के आंसर आ जाएगा 2। तो भाई इस प्रकार से अगर कोण बड़े बड़े लिखे हुए हैं तो आप भाग करने के बाद उन्हें बड़े आराम से ना लगा सकते हो। तो भाई ये हो गया हमारा प्रश्न नंबर 7। अब चलते हैं सीधा प्रश्न नंबर 8 की तरफ। अब भाई देखो 8 में क्या लिखा हुआ है, tan 19 पाई अपॉन 3, इस प्रकार से लिखा हुआ है, tan 19 पाई अपॉन 3 इस प्रकार से है। भाई इस बार ना मान रेडियन में है, तो आप यहां पर भी ना इसे पहले सही बटा करके लिख लो, ठीक है। ऐसे देखना टेन, यहां भाई तिछाक 18, तो 6 तो पूरे पूरे आ जाएंगे, ठीक है। तो भाई 6 पाई तो पूरे पूरे आ जाएंगे और एक बचेगा पाई अपॉन 3, ठीक, पूरा पूरा आ गया 6 pi plus pi upon 3। अब भाई 6 पाई का मतलब हो गया, ध्यान देना, 6 पाई बराबर 3 गुणे 2 पाई, और 2 पाई का मतलब होता है एक पूरा पूरा चक्कर। तो ये 3 पूरे पूरे चक्कर हैं ये, और अगर ये 3 पूरे पूरे चक्कर हैं तो इन्हें आप बड़े ही आराम से छोड़ सकते हो। तो सीधा आ जाएगा टेन पाई अपॉन थ्री और इसका मान होता है अंडर रूट तीन, ठीक है। तो पूरे पूरे चक्करों को अलग करो, बाकी अलग करो और भाई मान निकाल दो। ऐसे ही आ जाओ प्रश्न नंबर 9 पे, लिखा हुआ है sine minus eleven pi upon three, ये भाई प्रश्न नंबर 9 है, ठीक है, इस प्रकार से लिखा हुआ है। तो भाई हमने आपको बताया था कि साइन में अगर माइनस है तो माइनस को आप पहले बाहर निकाल लो, तो इस प्रकार से हो जाएगा minus sine eleven pi upon three. फिर आप यहां ना सही बटा करके लिख लो, तो माइनस साइन, अब जब यहां भाग करोगे तो भाई क्या आ जाएगा, तीन तिया नौ, अर्थात तीन पाई पूरे पूरे और टू पाई अपॉन थ्री, ठीक है। अब तीन पाई तो कोई चक्कर होता नहीं है भाई, एक चक्कर टू पाई के बराबर होता है। तो अगर यहां से आप एक चक्कर को हटाना चाहो तो आप क्या करोगे भाई, एक चक्कर को हटा दोगे तो कुछ इस प्रकार से बचेगा अगर आप एक चक्कर को हटाओगे तो केवल एक पाई बचेंगे, दो पाई एक चक्कर हटा दिया। साइन पाई प्लस थीटा क्या होता है, sine pi plus theta minus के साइन थीटा होते हैं। तो भाई यहां तो प्लस का हो जाएगा, तो सीधा आ जाएगा sine two pi upon three. Two pi upon three क्या हो जाएगा, साइन एक सौ बीस। एक सौ बीस का मतलब है आप दूसरे वाले में हो, दूसरे वाले में हो तो आप प्लस के हो। और भाई साइन 120 का मान होता है अंडर रूट तीन बटा दो। सो भाई ये हो जाएगा हमारे प्रश्न नंबर नौ का आंसर। तो भाई कोई भी सवाल हो आप भाग करो, एक चक्कर पूरा पूरा हटाओ और सवाल को लगा दो। बस भाई ध्यान रखना होता है कि कौन चीज प्लस की लेनी है और कौन चीज माइनस की। अब लास्ट में हमारे पास एक सवाल है, प्रश्न नंबर दस है, ठीक है, कॉट है माइनस पंद्रह पाई और बटे चार, इस प्रकार से लिखा हुआ है। अब चूंकि माइनस है तो कॉट में माइनस आप बाहर निकाल सकते हो, ठीक है, इस प्रकार से इसे हम लिख सकते हैं। अब भाई आपको पता होना चाहिए कि चार चक्कू होते हैं सोलह पाई, ठीक है, चार चक्कू सोलह पाई, तो आप इसे इस प्रकार से भी लिख लो, कोई दिक्कत नहीं है। जैसे four pi minus pi upon four, चार चक्कू सोलह में से एक बाई पंद्रह पाई अपॉन फोर। क्योंकि ये दो चक्कर पूरे पूरे हैं, दो चक्कर पूरे पूरे हैं, आप छोड़ सकते हो, माइनस है तो माइनस बाहर निकल आएगा, तो ये बन जाएगा काट पाई अपॉन फोर, और काट पाई अपॉन फोर का मान होता है वन, ठीक है। तो भाई ये हो गया हमारा प्रश्न नंबर दस। तो भाई इस प्रकार से हमारी exercise 3.2 पूरी पूरी समाप्त हो गई। अब जब हम आगे इसके जाएंगे तो हमें आपको भाई ट्रिग्नोमेट्री के बेसिक सूत्र पढ़ाने हैं और उसके आधार पर आगे की प्रश्नावलियां हल करनी है।